तो बादाम की बर्फ़ी को रोल करने के बाद मतलब इस तरह से कटिंग करने के बाद आप इसको गार्निशिंग भी कर सकते हो। तो ये मैंने केसर के धागे हैं ना, शुगर के अंदर कुछ इस तरह से पीस लिए थे। तो मैं यहाँ पे इसके शुगर के ऐसे टीके लगा देती हूँ केसर की। जैसे हम बादाम की बर्फ़ी पे लगाते हैं ना, वैसे ही। तो ये मैंने इसके ऊपर केसर की टीकी लगा दी है। अब मैं इसे पिस्ता से गार्निशिंग कर दूँगी। तो इस तरह से आप इसको गार्निशिंग भी कर सकते हैं। हल्का सा इसको दबाएँगे ना तो ये पिस्ता ना जो इसके अंदर ऐसे चला जाएगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? मैंने आपको पूरे स्टेप्स बताई है कि हलवाई लोग कैसे बनाते हैं। इससे क्या होता है कि आपकी बर्फ़ी कभी भी खराब नहीं होती। लास्ट में आप बैटर चेक करना ना भूलें। जब आपका पेस्ट है ना अच्छे से सीख जाए तो आप थोड़ा सा पेस्ट ऐसे हाथ में लीजिएगा और फिर उसके ऐसे बोल बनाइएगा। इस तरह से। अगर आपकी पेस्ट की बोल अच्छे से बन रही है, हाथों के पेस्ट नहीं चिपक रहा है तो आप समझ जाइएगा कि काजू या बादाम का जो पेस्ट है वो अच्छे से सीख चुका है। तो उसके बाद आप इस तरह से रोल करके चाहे जिस शेप में कटिंग और डिज़ाइनिंग कर सकते हो।
बादाम की बर्फ़ी बनाने के लिए हमने लिया है दो के जी बादाम। बादाम को अच्छे से पानी में भिगो दिया है। जब ये अच्छे से भीग जाए ना तो आप थोड़ी सी गर्म यानी गुनगुने से मतलब अच्छे से गर्म पानी में डाल करके और इनका जो ये छिलका है वो हटा देना है। तो सारे बादाम को हम इसी तरह से छील करके तैयार कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल और इजी तरीका मैं आपको बता रही हूँ, जो कि हलवाई वाला तरीका है। इससे आपकी बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी और कभी भी अब लाइफ टाइम जब भी आप बनाओगे आपकी बर्फ़ी बढ़िया ही बनेगी। तो सारी मैं बादाम को छील करके तैयार कर लेती हूँ और उसके बाद मिक्सी के अंदर आप इसे डाल करके पीस लें। देखिए, पीसने के दो तरीके अगर आप सीधा पीसना चाहते हैं तो पीस सकते हैं, इसके अंदर थोड़ा सा दूध डाल करके भी पीस सकते हैं, उसे आपको सेकते टाइम थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। या फिर आप जो शुगर होती है ना, शुगर की जितनी क्वान्टिटी हम लेंगे वो अंदर मिक्स करके भी इसको पीस सकते हैं।
वे मना रहे ना थे जो बोली हम समझता।
तो यहाँ पे तो क्या बहुत बड़ी मशीन होती है, तो ऐसे ही मशीन से पीस लिया है पेस्ट को। आप यहाँ पे शुगर तोल के लिया है तो मैं आप शुगर बता देती हूँ। दो के जी बादाम के अंदर शुगर जो लेते हैं वो लेते हैं एक किलो छः सौ ग्राम। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक किलो छः सौ ग्राम को शुगर को जो थोड़ा सा पानी डाल करके और कढ़ाई में डाल दिया है और अब इसको चाशनी बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या होती है, शुगर की चाशनी प्रिपेयर होती है। चाशनी कहती कैसी होती है, चाशनी तो दो तार से भी ज़्यादा गाढ़ी होती है, क्योंकि जब ये शुगर की चाशनी बनने लगती है ना तब ही जो बादाम का पेस्ट है वो डाला जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा हाइड्रो पाउडर डाला है ताकि जो बादाम की बर्फ़ी है वो बिल्कुल से वाइट बने, सुंदर बने। आप चाहे तो डालें, स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है हाइड्रो पाउडर की, हलवाई लोग डालते हैं। बर्फ़ी को बिल्कुल वाइट दिखाने के लिए हाइड्रो पाउडर डाला जाता है। अब सारा जो पेस्ट तैयार किया हुआ ना बादाम का, वो इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पे क्या है, ना तो दूध डाला था पीसते टाइम में और ना ही कुछ शुगर डाल करके इसको पीसा था।
तो इसको नॉर्मली पीसा था तो ये जो बेटर है ना बिल्कुल ड्राई ड्राई सा ही है, क्योंकि वो जो बादाम पीसने वाली मशीन होती है अगर उससे पीसते हैं ना तो ना पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है ना ही दूध डालने की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे ही बादाम को पीस लिया जाता है। और सेकते टाइम ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अगर हम दूध डाल करके पीसते हैं तो थोड़ा सा कलर भी है ना बर्फ़ी का हल्का सा ये ब्राउन सा हो जाता है, उस मतलब एकदम ऑफ वाइट हो जाता है, वाइट नहीं रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम से वाइट कलर की बर्फ़ी बनेगी और पेस्ट भी बहुत ही अच्छा सा और दानेदार सा, हल्का सा दानेदार इसको पीसते हैं ताकि बर्फ़ी खाते टाइम बहुत ही अच्छी लगे। तो अब इसकी सिकाई हो रही है, आप देख सकते हो। चाशनी दो तार से भी मैंने आपको बता दिया गाढ़ी होनी चाहिए, उसके अंदर आपको इस पेस्ट को डालना है और फिर इस तरह से चलाते हुए नॉन स्टॉप आपको इसको सेकना है। सेकने का टाइम होता है लगभग 40 मिनट से एक घंटे का टाइम लगता है इसके अंदर जब इसकी हम सिकाई करते हैं। घर पे भी अगर हम सेक रहे हैं तो स्लो फ्लेम पे ही सेकेंगे और लगभग एक घंटे तक यानी कंटिन्यूसली सेकते रहेंगे। और इसको पहचानने की मैं आपको तरीका बता रही हूँ, जब आपकी पेस्ट की बोल बनने लगे अच्छे से, हाथों के चिपके नहीं बोल, तो आप समझ लीजिएगा कि आपका पेस्ट अच्छे से सिक चुका है, चाहे वो काजू का पेस्ट हो चाहे वो बादाम का पेस्ट हो। तो ये सेक जांच करने का तरीका है कि पेस्ट अच्छे से सिका या नहीं सिका। तो मैंने चेक कर लिया है, पेस्ट अच्छे से सिक चुका है। तो अब इसको ठंडा करके और फिर बेल लेंगे। तो आप देख सकते हो बर्फ़ी का पेस्ट थोड़ा सा ठंडा किया और इस तरह से बर्फ़ी की सीट तैयार कर ली है बादाम की। सीट तैयार करने के बाद में आप इसको नाइफ से कटिंग कर लेंगे और आप चाहे तो इसको रोल में भी कटिंग कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको दिखाया स्टार्ट के अंदर। तो यहाँ पे बर्फ़ी कटिंग हो रही है। बर्फ़ी अगर आप कटिंग करना चाहते हो तो स्केल की सहायता से कटिंग करें ताकि आपकी बर्फ़ी बिल्कुल बराबर में कटिंग हो और एकदम से हलवाई के जैसे कटिंग हो। तो लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी भी कि देखिए इस तरह से रोल की कटिंग भी की जा सकती है। बादाम की पूरी सीधा रोल की तरह इसको बेल लिया और हाथों से, और फिर इस तरह से गोल गोल इसकी आप कटिंग कर सकते हैं। उसके बाद केसर पिस्ता से इसको गार्निशिंग भी कर सकते हैं।
तो बादाम की बर्फ़ी को रोल करने के बाद, मतलब इस तरह से कटिंग करने के बाद आप इसको गार्निशिंग भी कर सकते हो। तो ये मैंने केसर के धागे हैं ना, शुगर के अंदर कुछ इस तरह से पीस लिए थे, तो मैं यहाँ पे इसके शुगर के ऐसे टीके लगा देती हूँ केसर की, जैसे हम बादाम की बर्फ़ी पे लगाते हैं ना वैसे ही।
तो ये मैंने इसके ऊपर केसर की टिक्की लगा दी है। अब मैं इसे पिस्ता से गार्निशिंग कर दूंगी। तो इस तरह से आप इसको गार्निशिंग भी कर सकते हैं। हल्का सा इसको दबाएंगे ना तो ये पिस्ता ना जो इसके अंदर ऐसे चला जाएगा।
तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? मैंने आपको पूरे स्टेप्स बताई है कि हलवाई लोग कैसे बनाते हैं। इससे क्या होता है कि आपकी बर्फ़ी कभी भी खराब नहीं होती। लास्ट में आप बैटर चेक करना ना भूलें। जब आपका पेस्ट है ना अच्छे से सीख जाए तो आप थोड़ा सा पेस्ट ऐसे हाथ में लीजिएगा और फिर उसके ऐसे बोल बनाइएगा इस तरह से। अगर आपकी पेस्ट की बोल अच्छे से बन रही है, हाथों के पेस्ट नहीं चिपक रहा है, तो आप समझ जाइएगा कि काजू या बादाम का जो पेस्ट है वो अच्छे से सीख चुका है। तो उसके बाद आप इस तरह से रोल करके चाहे जिस शेप में कटिंग और डिजाइनिंग कर सकते हो।